इस वीडियो में मैं लेक्रेंटिस लीने पार्शल डिफ्रेंशल एक्वेशन का फिफ्ट क्वेशन सॉल करने वाला हूं यह भी बहुत इंपॉर्टन्ट क्वेशन है आप इस वीडियो को आखे तर देखिएगा तो देखो क्वेशन क्या दिया हुआ है अब πांशल देखो सफ्ट करते हैं मैं अब इक्वेशन के लेक्रेंशल ने। इसका अब एक्वेशन ने तर देखो लिफिफो में देखोल। टर्म डीस अपने इस टर्म एन्द दये उपने इस टर्म तो रहां पर इसको सॉल करेंगे ने ==== हम क्या करेंगे next step में इसको से मानस करेंगे इसको से मानस करेंगे फिर इसको से मानस करेंगे तो देखो क्या हो जाएगा आपने देखो क्या से solve करेंगे dx-dy upon me this minus this x square minus yz minus y square plus zx यह minus यहाँ पर क्या होगा प्लस हो जाएगा this equals to इसको से मानस कर लो तो क्या होगा पर dy-dz upon me this minus this y square minus zx minus z square plus xy यह आपको हो गया फिर next step क्या हो देखो तो इसको से मानस कर लेंगा आपन लो तो dz-dx upon me dz square minus xy minus x square plus yz आपको यहाँ पर होगा इतना ठीक है अग्ले step क्या करेंगे इसको इससे common कर लेंगे और यहाँ पर क्या करेंगे z को common निकाल लेंगे वैसे आगे के भी cases पर वही करने वादे हैं तो देखो क्या होगा होगा आपके dx minus dy upon me this is x square minus y square यहाँ से रखती है यहाँ पर क्या करेंगे आपको z को common निकाल लेंगे तो ठीक है यहाँ पर प्लस लिखो जैट लिख दिया हाँ पर तो this is x minus y x minus y क्योंकि यहाँ पर x square minus y square dave तो यहाँ पेख करेंगे आपको लों x minus y वालाई थर्म मेरा रखेंगे इसलिए पहले इसको फिर इसको this minus this क्या होगा है ठीक है तो दिखो यह तो दोमाई मानस थो दिस मानस दिस होगा अपना ठीक है तो देखो हैं पर तो देखें तो तो Y-Z ऊंगा हो गया है, ठीक है, आगे क्या होगा है, आगे क्या होगा है, आपको आपको D-DX कर दो यहापर, वैसे तो आपको आपको X-Z square जाएगा, Z-Z square-Z square प्लस, यहाँ पर कमन निकल लेगा हैं, आपको Y-Z, is z minus x ठीक यह ऐसा हो गया देखो यहां पर x कर दिया तो यहाँ पर एक x-y अल्रेडी यहां पर है ठीक है तो this is x- y into x plus y दिया हुए तो x- y को देखो हम क्या करूंगा? कॉमन निकालूंगा ठीक है तो यहां पर लिखो dx x-dy upon me, देखो यहां पर तुम्हारा परस क्या बचेगा, x-y, मैं निकाल दिया पहले, तो देखो यहां पर क्या बचेगा, x-dy, यहां देखो अपने क्या बचेगा, z, यहां को हो गया, बैसिन क्या करेंगी, आगे वाले में वह करेंगी, देखो क्या करेंगी, आपने क्या बचेगा, x-dy, बचेगा, x-dy, बचेगा, यहां पर आपने क्या बचेगा, x-dy, बचेगा, यहां पर अपने क्या बचेगा, x-dy, बचेगा, यहां पर अपने क्या बचेगा, x बचेगा, यहां पर अपने क्या बचेगा, x बचेगा, तो यह तो देखो यह तिनों क्या आप असमें cancel हुए कि नहीं तो आप we are left with only dx minus dy upon me x minus y this equals to dy minus dz upon me y minus z equals to dz upon me dx upon me dz minus dx upon me z minus x यह अपना हो गया this is supposed to be equation by 2 ठीक है equation 1 अपना कुछा है जो आपको question पूछा गया था ठीक है अच्छी बात है तो देखो यहां पर हम क्या करेंगे taking अभी यहां पर क्या है हम दों δो fraction को जो है ले सकते हैं ठीक है तो देखो हम क्या करेंगे starting दो fractions को लेंगी taking first two fractions taking first two fractions का होगा आपना है मैं separate कर ले रहा है था ठीक है तो this is dx upon x minus y यहाँ minus दिया है तो minus dy upon x minus y equals to यहाँ पर क्या वाइसे separate कर लो dy upon y minus z फिर देखो यहाँ पर तुम्हाँ क्या जाएगा dz upon y minus z ठीक है तो यहाँ पर अपर अपर इसको integrate करेंगे on integrating तो क्या मिलेगा मुझे यहाँ पर this will become log x minus y this will become minus log x minus y देखो यहाँ पर तुम्हाँ क्या बन जाएगा देखो यहाँ minus नहीं बना देखो आपर क्या लिखा य लिखा हुआ है y के aspect में पर अपर जब करेंगे यहाँ पर तो minus और common निकलेगा तो यहाँ पर क्या वाइगा प्लस हो जाएगा ठीक है वैसे अपने इसको कर लेंगे equals to log y minus z ठीक है y के aspect में क्या y का coefficient क्या हुआ है ठीक है तो यहाँ पर देखो क्या है minus log y minus z लेकिन जब मैं z के respect में करेंगा तो यहाँ देखो coefficient क्या है minus y है तो minus और minus अपने क्या प्लस हो जाएगा फिर दोखो हम क्या लिखें यहाँ पर plus log c1 एक constant भी यहाँ पर तुम्हाँ क्या होगा रहेगा तो दोखो हम पर double होगा कि नहीं दोखो क्या होगा हम पर 2 log x minus y वैसे दोखो हम यहाँ पर क्या प्लस दो है तो इसको यहाँ पर लेकिन दो minus 2 log देखो यहां पर क्या y minus z है यह अपना हो गया this equals to log of c1 ठीक है जी आगे बढ़ते हैं इसको नीचे लिखाते हैं ठीक है दो देखो अपने क्या बन जाए गई है इसको हम लिख सकते हैं ऐसा log of x minus y का holy square minus log y minus z का holy square equals to log c1 लिख सकते हैं इसको ऐसा b equals to log a by b हो जाएगा तो log x minus y अपन में y minus z के लिए इसका power 2 equals to log c1 हो गया आपके हैं आपके देखो क्या लिख लिख सकते हैं आपके x minus y upon me y minus z power 2 equals to c1 इसको लिख सकते हैं कि नहीं इसको क्या होगा x minus y upon me y minus z equals to root c1 which is equals to c2 तो यह जब निकला है this is the value of c यह अपना value किसका होगा यह अपना value होगा u का तो जैसे मैं u निकाला हो यहाँ पर वैसे हम क्या करेंगी v निकालेंगी तो यह दो fractions को आपस में equate करके तो यह थोड़ा lengthy है लेकिन easy है तो देखो उसको भी अपना solve पर लिख यहाँ पर देखो क्या होगा है यहाँ पर taking last two fractions तो last two fractions क्या दिया मुझे आपके question में यह तो दिया होगा है ठीक है नहीं यह तो दिया होगा यह अपने क्या last two fractions होगा है तो यहाँ पर लिख लिख लूँ taking last two fractions we get d y minus d z upon me y minus z equals to d z minus d x upon me z minus x गया पहो गया जिसका आप solve करिएगा ठीक है जैसे में इसको यहाँ के solve गिया ना बिल्कुर उसी pattern में जो है इसको आपको solve करना है finally आपको जो मिलेगा last step उसको में लिख लेता हूँ ठीक है that is y minus z upon me z minus x इसका whole square equals to c3 आपको मिलेगा which can be written as y minus z upon me z minus x क्या हो देखा आपके root c3 हो जाएगा which can be written as c4 तो यह आपको जो मिलेगा this value of v तो आपके यहाँ पर u मिल चुका है आपके यहाँ वी मिल चुका है ठीक है तो u मिलने वाद हम पर क्या करेंगे आपके solution दिखेंगे तो यहाँ पर लिख लो y minus y upon me y minus z comma में दिखो भी अपना क्या ही है तो आपके लिखेंगे अपके लो y minus z upon me z minus x यहाँ लिख दिया this equals to 0 and this is my answer thank you अपके लिखेंगे